नमः अनंताय सहस्त्रमूर्तये सहस्त्रपादाक्षि शिरोरुवाहवे सहस्त्रनाम्ने पुरुषाय शाश्वते सहस्त्रकोटि युगधारिणे नमः। मेरा जन्म बिहार प्रांत के उस समय तत् तत्कालीन शाहाबाद जिला हुआ करता था। अभी वर्तमान में वह भोजपुर नाम से प्रसिद्ध है। उस जिला में गंगा के किनारे अगरसंडा बहरा नाम के ग्राम में हुआ था। हमारे पूज्य पितामह अपने क्षेत्र के बहुत ही प्रसिद्ध और लोकप्रिय विद्वान पंडित माने जाते थे। स्वनामधन्य पंडित मंगलाचरण त्रिपाठी जी, उनकी प्रेरणा से मैं सन तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में काशी में संस्कृत पढ़ने के लिए आया और कोई आधार, कोई परिचय, कोई व्यवस्था नहीं होने के कारण सर्वप्रथम हमारे यहाँ के एक पंडित राज रामानुज ओझा जी बिरला संस्कृत महाविद्यालय में प्रधानाचार्य पद पर आसीन थे लालघाट पर। कुछ दिनों के लिए वहाँ रुके। इसके बाद उन्हीं के एक शिष्य राजेंद्र पाठक जी वेद वेदांग संस्कृत महाविद्यालय में अध्यापक थे। वे हमको ले जाकर उस महाविद्यालय में नामांकन करा दिए और वहीं मैं अध्ययन करने लगा। उस महाविद्यालय में पंडित श्री गया प्रसाद मिश्र जी, जो बनारस के नवापुरा मोहल्ला के रहने वाले थे, वो वेद और ज्योतिष के अप्रतिम धुरंधर विद्वान थे। उनसे अध्ययन प्रारंभ किए। मध्यमा स्तर तक का अध्ययन वेद और ज्योतिष का पंडित गया प्रसाद जी मिश्र के द्वारा हुआ। इसके बाद विश्वनाथ गुरुकुल संस्कृत महाविद्यालय कर्णघंटा, इसमें शास्त्री में नामांकन कराए।
उस समय उस महाविद्यालय के प्राचार्य पंडित रघुवीर पांडे जी थे, जो बलिया के रहने वाले थे, व्याकरण शास्त्र के बड़े ही धुरंधर विद्वान थे। उसी महाविद्यालय में पंडित क्षेमेंद्र कुमार जोशी जी ज्योतिष शास्त्र के विभागाध्यक्ष थे, जो नैनीताल उत्तराखंड के रहने वाले थे। उन्हीं की कृपा के द्वारा संपूर्ण फलित ज्योतिष तथा सिद्धांत ज्योतिष का अध्ययन किए। वो अपने ज़माने के बहुत ही परिमार्जित विद्वान थे, जिनके माध्यम से फलित ज्योतिष तथा सिद्धांत ज्योतिष के सभी ग्रंथों का आद्यंत अवलोकन किए। फलित ज्योतिष आचार्य, सिद्धांत ज्योतिष आचार्य उसी महाविद्यालय से किए। इसके बाद रामानुज संस्कृत महाविद्यालय मिश्र पोखरा वाराणसी में सन उन्नीस सौ बयासी में ज्योतिष अध्यापक के रूप में हमारी नियुक्ति हो गई। वहीं से व्यक्तिगत रूप से अध्ययन भी तथा अध्यापन दोनों कार्य करते थे। साहित्याचार्य तथा व्यक्तिगत रूप से पौरोहित्याचार्य की भी उपाधि ग्रहण किए तथा वहीं से विद्यावारिधि की भी उपाधि ग्रहण किए, स्वर्ण पदक भी प्राप्त किए। फिर शास्त्रार्थ महाविद्यालय में उन्नीस सौ चौरानवे में ज्योतिष विभाग अध्यक्ष पद पर हमारी नियुक्ति हुई। तब से अभी तक उसी महाविद्यालय में कार्य करते हुए अवकाश प्राप्त किए। इस बीच में संपूर्णानंद संस्कृत महाविद्यालय में डिप्लोमा कोर्स चलता था। उस डिप्लोमा कोर्स में कई वर्षों तक ज्योतिष शास्त्र तथा वास्तुशास्त्र का अध्यापन कराए। उस जमाने में इस काशी में पंडित सूर्यभान मिश्र जी, पंडित गया प्रसाद मिश्र जी, पंडित प्रमथनाथ शर्मा जी, पंडित शंभूनाथ शर्मा जी, पंडित इंदुनाथ शर्मा जी, तथा इधर दक्षिणी खंड में राजमोहन उपाध्याय जी, केदार दत्त जोशी जी, अवध बिहारी त्रिपाठी जी, गणेश दत्त पाठक जी, ये सब लोग ज्योतिष शास्त्र के उस समय के काशी में धुरंधर विद्वान थे। जहाँ जहाँ जा कर के हमने ज्योतिष शास्त्र का अध्ययन किया तथा शोध कार्य में परामर्श लिया। उसी समय श्रीचंद संस्कृत महाविद्यालय के प्रबंधक स्वामी जगदीश्वरानंद जी, जो आयुर्वेद तथा ज्योतिष पर पूर्ण कमांड रखने वाले थे, उनके माध्यम से भी हमें ज्योतिष शास्त्र का बहुत अध्ययन प्राप्त हुआ। इन लोगों की कृपा से ज्योतिष शास्त्र में अध्ययन किए तो आज तक, अभी तक विद्यालय तथा घर में भी हमेशा निरंतर अध्ययन अध्यापन का कार्य चलता रहता है तथा ज्योतिष के बारे में कई पत्र पत्रिकाओं में भी लेख मुद्रण हुआ करता है। छात्र, शोध करने वाले छात्र भी आते हैं और अपने अपने विषय के बारे में समझ करके शोध कार्य को करते हैं। हमेशा सरस्वती की कृपा से ज्योतिष शास्त्र के अध्ययन अध्यापन में समय व्यतीत होता है।